हेलो बच्चों, welcome back to the new lecture. बच्चों आज है subgroup का lecture टू और subgroup के lecture वन में मैं आपको subgroup का मतलब और subgroup की डेफिनेशन समझा चुका हूँ और मैंने वहाँ पर आपको subgroup के एग्जाम्पल भी बताए थे और साथ में मैंने आपको वहाँ पर एक थ्योरम बताई थी और मैंने बोला था कि subgroups में वो जो थ्योरम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें मैंने आपको क्या बताया था, अगर आप किसी सबसेट से कोई दो एलिमेंट्स ए और बी लेते हो और अगर आप ए बी इनवर्स करते हो और वो भी एच में ही चला जाता है तो वो जो एच होता है वो डायरेक्टली subgroup बन जाता है, ठीक है ना। जो एच होता है वो डायरेक्टली subgroup बन जाता है, ये मैंने आपको फर्स्ट थ्योरम में बताया था और मैंने आपको कहा था कि इसका हम आगे भी यूज़ करेंगे थ्योरम्स को प्रूफ करते टाइम। तो आज के इस lecture में हम कुछ और थ्योरम्स को करेंगे और ये वाली जो थ्योरम्स होंगी ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी और इस थ्योरम में हम मैंने जो आपको थ्योरम वन करवाई थी उसका भी साथ में ही यूज़ करूँगा। तो जल्दी से आज के lecture को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर है मेरे पास थ्योरम टू और इस थ्योरम टू के मैंने तीन पार्ट किए हुए हैं। यहाँ पर मैं subgroups की इंटरसेक्शन और subgroups के यूनियन के बारे में बात करूंगा, ठीक है। subgroups की इंटरसेक्शन और subgroups के यूनियन के बारे में बात करूंगा। तो यहाँ पर मेरे पास फर्स्ट पार्ट है, the intersection of two subgroups of a group is again a subgroup of group, ठीक है। मेरे पास किसी group के दो subgroup हैं और अगर मैं उन दोनों subgroup की इंटरसेक्शन करता हूँ, ठीक है, उन दोनों subgroups की अगर मैं इंटरसेक्शन करता हूँ तो जो मेरे पास इंटरसेक्शन करके जो एक सेट बनेगा वो फिर से मेरे पास subgroup बन जाएगा उसी group का, ठीक है। मेरे कहने का मतलब है कि अगर मेरे पास H and K जो है वो मेरे पास कोई दो subgroups हैं G के, अगर मैं H intersection K करता हूँ, ठीक है, H intersection K करता हूँ तो ये H intersection K भी जो होगा वो G का subgroup होगा, ठीक है ना, इस group G का subgroup होगा H intersection K। यही मेरे पास सेकंड थ्योरम के फर्स्ट पार्ट के अकॉर्डिंग है। तो अभी हम इसको प्रूफ करेंगे और प्रूफ करते टाइम हमने इसमें थ्योरम वन का यूज़ करना है और थ्योरम वन की स्टेटमेंट मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ। उसमें क्या था, for all a comma b belonging to H, A B inverse belongs to H होना चाहिए, ठीक है ना। अगर ऐसे होता है तो ये डायरेक्ट जो एच होता है वो subgroup बन जाता है, ठीक है। तो आज मैं इसी का ही यूज़ करूँगा इन थ्योरम्स के प्रूफ करते टाइम। तो अभी मैं इस थ्योरम का प्रूफ करूंगा और इस थ्योरम के प्रूफ में मैंने एक्चुअल में करना क्या है, मैंने बताना है कि एच इंटरसेक्शन के जो है वो subgroup है जी का। तो इसमें मैं डेफिनेशन का भी यूज़ करूंगा और फर्स्ट थ्योरम का भी यूज़ करूंगा। तो मैंने कैसे करना है कि सबसे पहले मैंने बताना है कि जो एच इंटरसेक्शन के होगा वो सबसेट होगा जी का। सबसे पहले तो मेरे पास यही कंडीशन होती है ना कि वो सबसेट होना चाहिए उस group का। तो अगर ये सबसेट होगा जी का और मैं अगर इस इंटरसेक्शन से अगर मैं कोई दो एलिमेंट लेता हूँ इस इंटरसेक्शन से और अगर मैं ये वाली कंडीशन अगर सेटिस्फाई करवा देता हूँ, यहाँ पर एच इंटरसेक्शन के लिख देता हूँ मैं, for all A B inverse belong to A, ठीक है, ये मैंने कर दिया यहाँ पे। मतलब मैंने एच इंटरसेक्शन के से मैंने कोई दो एलिमेंट्स लिए तो यहाँ पर ए बी इनवर्स भी अगर मैं वहीं पर ही बिलोंग करवा देता हूँ तो मेरे पास ये जो है एक group बन जाएगा एच इंटरसेक्शन के जी का, ठीक है, subgroup बन जाएगा एच इंटरसेक्शन के जी का। तो मतलब मैंने सबसे पहले इसको सबसेट प्रूफ करना है, फिर मैंने यहाँ से कोई दो एलिमेंट्स लेने हैं, फिर ए बी इनवर्स अगर वहीं पर ही बिलोंग कर जाएगा तो इसका मतलब ये subgroup बन जाएगा, ठीक है। ये फर्स्ट थ्योरम का यूज़ करूँगा मैं यहाँ पे। तो अभी मैंने यहाँ पर ऐसे ही किया हुआ है, let H and K are the subgroups of G, ये दोनों जो हैं ये दोनों subgroup हैं जी के। मैंने यहाँ पर नोटेशन का यूज़ किया हुआ है, आप चाहो तो इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो, let H and K are the subgroup of G. अब ये दोनों subgroup हैं जी के, तो इसका मतलब क्या है कि एच और जो के होंगे वो दोनों सबसेट भी होंगे जी के।
क्योंकि यही होता है ना, सब ग्रुप बनने से पहले तो ये सबसे पहले सबसेट ही होंगे जी के, उसके बाद वो ग्रुप के बाइनरी ऑपरेशन के अंडर ही ग्रुप बना के सब ग्रुप बने हुए हैं। तो उससे पहले तो ये सबसेट ही थे ना, तो इसका मतलब क्या है कि जो एच और के होंगे ये दोनों सबसेट होंगे जी के, which implies H intersection K is the subset of G, ठीक है ना। एच इंटरसेक्शन के जो होगा वो भी सबसेट ही होगा जी का, क्योंकि यहाँ पर इंटरसेक्शन का मतलब क्या है कि एच और के के कॉमन एलिमेंट्स। अब एच में जो एलिमेंट्स होंगे और जो के में जो एलिमेंट्स होंगे वो तो जी के ही एलिमेंट्स होंगे, तो उनका जो इंटरसेक्शन होगी वो भी जी का ही तो सबसेट बनेगा, ठीक है। तो H intersection K is the subset of G. अब मैंने यहाँ पर सबसेट बना दिया है। अब मैंने सबसे पहले इसको प्रूफ करते टाइम पहले मैंने ये बताना है कि ये इंटरसेक्शन एम्प्टी नहीं होगी, ठीक है। ये इंटरसेक्शन जो वो एम्प्टी नहीं होगी, इसमें कम से कम एक एलिमेंट तो एग्जिस्ट करेगा ही करेगा। तो अभी मैं वही बता रहा हूँ यहाँ पे। Now H is a subgroup of G and K is this subgroup of G. H और जो के हैं वो दोनों सब ग्रुप है ना जी के, तो इसका मतलब क्या है कि आइडेंटिटी एलिमेंट जो वो एच से भी बिलोंग करेगा और आइडेंटिटी एलिमेंट जो वो के से भी बिलोंग करेगा, as identity element belongs to G. देखो यहाँ पर मैंने आज शायद आपको वो प्रॉपर्टीज बताई नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कि जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है ना किसी ग्रुप का और जो उस ग्रुप के जो सब ग्रुप होते हैं उन सब का जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है वो सेम ही होता है। मतलब कोई ग्रुप मेरे पास अगर जी है और इसके मेरे पास कोई दो सब ग्रुप हैं एच एंड के, ठीक है, एच एंड के या इसके अलावा और भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इसके जितने भी सब ग्रुप होंगे ना, अगर इसका आइडेंटिटी एलिमेंट अगर ई है तो इन सब का आइडेंटिटी एलिमेंट भी ई ही होगा, ठीक है, सबका आइडेंटिटी एलिमेंट ई ही आएगा। सब ग्रुप चाहे जितने भी हों उन सब का जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है वो मेन ग्रुप का जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है वही होता है। तो इसलिए यहाँ पर मैंने ऐसा लिखा हुआ है, जो आइडेंटिटी एलिमेंट था वो जी से भी बिलोंग कर रहा था, तो इसका मतलब क्या है कि आइडेंटिटी एलिमेंट एच में भी आएगा, आइडेंटिटी एलिमेंट के में भी आएगा, क्योंकि ये दोनों जो है वो सब ग्रुप हैं। सब ग्रुप है मतलब वो ग्रुप हैं, तो ग्रुप में आइडेंटिटी एलिमेंट तो एग्जिस्ट करता ही करता है, और आइडेंटिटी एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है तो वो तो सबके लिए सेम ही होगा ना, क्योंकि जो उसके सब ग्रुप होते हैं उनका जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है वो मेन ग्रुप का ही आइडेंटिटी एलिमेंट होता है। तो ई इसमें बिलोंग करेगा, ई इसमें बिलोंग करेगा, क्योंकि वो जी में बिलोंग कर रहा था। तो इसका मतलब क्या है कि एच इंटरसेक्शन के में कम से कम ई तो बिलोंग करेगा ही करेगा, ठीक है ना। ई जो वो एच इंटरसेक्शन के में बिलोंग करेगा, which implies H intersection K is not empty, ठीक है ना, is not equal to phi, ये खाली नहीं होगी। तो अभी मैंने प्रूफ कर दिया कि एच इंटरसेक्शन के जो वो एम्प्टी नहीं है, ये आपके लिए ज़रूरी होता है प्रूफ करना, इसलिए आप इसको प्रूफ कर देना। Now let A and B belongs to H intersection K, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था, मैंने दो एलिमेंट्स लेने हैं इस इंटरसेक्शन से। अब मैंने यहाँ पर ए और बी जो वो इस इंटरसेक्शन से लिए हुए हैं, इसका मतलब क्या है कि जो ए और बी होंगे वो एच में भी आएंगे और वो के में भी आएंगे। तो ए और जो बी हैं ये दोनों एच में भी आएंगे और जो ए और बी है वो दोनों के में भी आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अभी एच जो है वो सब ग्रुप है, तो इसका मतलब क्या है कि ए बी इनवर्स बिलोंग करेगा एच को, क्योंकि ये ग्रुप है और मैंने आपको बोला था ग्रुप में ए बी इनवर्स बिलोंग करता ही करता है। सिमिलरली यहाँ पर के के लिए भी हो जाएगा, A B inverse belongs to K हो जाएगा। देखो क्यों हुआ, सबसे पहले तो यहाँ पर ये क्लोजर प्रॉपर्टी भी लग जाएगी और यहाँ पर इनवर्स भी एग्जिस्ट करेगा इस ग्रुप में, तो यहाँ पर मैं बी इनवर्स लिख सकता हूँ ना।
मतलब ए बी अगर एच से बिलोंग कर रहे हैं तो ए बी इनवर्स भी तो एच से बिलोंग करेगा, इनवर्स एग्जिस्ट करेगा और by the closure property A B inverse belongs to H हो जाएगा, ठीक है ना, ऐसा हो जाएगा। तो एच और के दोनों के लिए ए बी इनवर्स जो वो बिलोंग कर रहा है, तो अब ये एच में भी आ रहा है और के में भी आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है, ये एच इंटरसेक्शन के में भी आएगा, ठीक है। A B inverse belongs to H intersection K for all A B belongs to H intersection K, क्योंकि मैंने इंटरसेक्शन से ही लिए हुए थे ना ए और बी, तो यहाँ पर ए बी इनवर्स जो वापस मैंने एच इंटरसेक्शन के में बिलोंग करवा दिया है। तो देखो मैंने इजीली इसको प्रूफ कर दिया है। अभी मेरे पास आ जाएगा H intersection K is the subgroup of G by the first theorem. यहाँ पर मैंने सिर्फ फर्स्ट थ्योरम का ही यूज़ किया हुआ है। आई होप अब आप इस थ्योरम को समझ चुके होंगे। तो ये जो मैंने अभी आपको बताया ये मैंने सिर्फ टू सब ग्रुप्स के लिए बताया, ठीक है, intersection of two subgroups. अब नेक्स्ट थ्योरम भी ऐसी ही है, उसमें मैंने arbitrary collection of subgroups के लिए मैंने, अ, यही सेम प्रूफ ऐसा ही करना है। Arbitrary collection of subgroups मैंने ली हुई होंगी और उसकी मैंने जब इंटरसेक्शन करनी है तो वो जो इंटरसेक्शन आएगी वो भी सब ग्रुप ही होगी। अब मैंने ऐसा प्रूफ करना है, ठीक है। नेक्स्ट थ्योरम में यही है, सेम प्रूफ जैसे मैंने अभी आपको करवाया बिल्कुल उसी तरह से मैं आगे करूंगा। अब सेकंड पार्ट है मेरे पास, the intersection of an arbitrary collection of subgroups of a group is again a subgroup of the group. Same जो मैंने अभी आपको पहले करवाया उसी की तरह है, बस मैंने यहाँ पर arbitrary collection of subgroups ली हुई है, ठीक है, arbitrary collection of subgroups ली हुई है और जब मैं उनकी इंटरसेक्शन करूंगा तो मेरे पास जो सब ग्रुप आएगा, जो मेरे पास जो सेट आएगा वो सब ग्रुप होगा मेन ग्रुप का। तो अभी हम इसके प्रूफ को करते हैं, तो आप इसके प्रूफ को जल्दी से देख लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रूफ में मैंने कंसीडर किया हुआ है let G be the group and H lambda. यहाँ पर ये जो है मैंने arbitrary family of सब ग्रुप्स मैंने ऐसे कंसीडर की हुई है, ठीक है, arbitrary collection of सब ग्रुप्स है मैंने यहाँ पर ये कंसीडर किया हुआ है। लैम्डा बिलोंग्स टू, अ, ये होता है, ये कैपिटल लैम्डा ही होता है एक टाइप का, यहाँ पर ये लोअर केस लैम्डा एंड ये अपर केस लैम्डा होता है, मतलब ये अर्बिट्ररी कलेक्शन को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, फॉर ऑल लैम्डा यहाँ पर ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अभी मैंने यहाँ पर ये ग्रुप्स की जो फैमिली है उसको मैंने कंसिडर कर लिया है। तो अभी यहाँ पर मैंने इसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने इसको एच के इक्वल कर दिया है, मतलब जो इंटरसेक्शन होगी इन सभी सब ग्रुप्स की मैंने उसको इक्वल टू एच कर दिया है, ठीक है। H is equal to intersection of all the, uh, subgroups जो मैंने यहाँ पर फैमिली जो कंसिडर की थी उन सब का। Since H lambda is the subgroup of G for all lambda, ठीक है, यहाँ पर जो एच लैम्डा है वो सब ग्रुप है, uh, सब ग्रुप ऑफ जी है फॉर ऑल लैम्डा, लैम्डा की हर एक वैल्यू के लिए ये सब ग्रुप है। तो यहाँ पर जो ई होगा वो बिलोंग करेगा क्योंकि ये ग्रुप है, ठीक है ना, ये सब ग्रुप है मतलब ये ग्रुप ही है ना, तो यहाँ पर ई जो है वो बिलोंग करेगा फॉर ऑल लैम्डा। अब ई जो है वो एच लैम्डा में बिलोंग कर रहा है, तो जो ई होगा वो अर्बिट्ररी कलेक्शन की जो मैंने इंटरसेक्शन की हुई है वहाँ पर भी तो बिलोंग करेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फॉर ऑल लैम्डा बता रहा था मैं आपको, तो यहाँ पर जो ई होगा वो इंटरसेक्शन में भी बिलोंग करेगा। तो जो इंटरसेक्शन में बिलोंग कर रहा है मतलब ई बिलोंग्स टू एच, क्योंकि इसी को तो मैंने एच माना हुआ है, तो जो ई होगा वो एच से बिलोंग करेगा, which implies H is not equal to phi. Same जो मैंने पहले किया हुआ था कि मतलब मैंने पहले प्रूफ किया हुआ है कि ये फाई नहीं होगा।
अब मैंने आगे प्रूफ करने के लिए एच को सबसेट बताना है जी का, तो अभी मैंने वैसे ही किया हुआ है। Also as H lambda is the subset of G, क्योंकि ये subgroup है, अब ये subgroup है तो ये सबसेट भी होगा, तो अब ये जो इंटरसेक्शन होगी वो भी सबसेट होगा जी का, क्योंकि मैं फॉर ऑल लैम्डा की बात कर रहा हूँ, तो ये जो इंटरसेक्शन है ये भी सबसेट बन जाएगा जी का, which implies H is the subset of G, ठीक है ना, H is the subset of G. Now let A B belongs to H, इसी इंटरसेक्शन से मैंने ए दो एलिमेंट्स को मैंने कंसिडर किया हुआ है A and B, which implies A B belongs to intersection H lambda. मतलब मैंने सिंपली एच की जो मैंने वैल्यू कंसिडर की हुई थी मैंने वही यहाँ पर लिख दी है। अब यहाँ पर ए बी जो वो इंटरसेक्शन से बिलोंग कर रहे हैं, मतलब वो इंटरसेक्शन से बिलोंग कर रहे हैं, मतलब वो हर एक एच लैम्डा के लिए होंगे, हर एक एच लैम्डा में ए बी तो बिलोंग करेगा ही करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा A B belongs to H lambda for all lambda. अब ए कोमा बी जो है वो एच लैम्डा से बिलोंग कर रहा है और जो एच लैम्डा है वो तो subgroup है, तो मतलब ए बी इनवर्स बिलोंग करेगा एच लैम्डा को। For each lambda belongs to a capital lambda, H lambda is a subgroup of G, ठीक है। ये हर एक लैम्डा के लिए जो है ये subgroup ऑफ जी है ना, तो इसलिए ए बी इनवर्स जो होगा वो यहाँ, यहाँ पर इससे बिलोंग करेगा, विच इंप्लाइज जो ए बी इनवर्स होगा वो इंटरसेक्शन से भी बिलोंग करेगा, क्योंकि मैं फॉर ऑल लैम्डा के लिए बता रहा हूँ आपको, तो यहाँ पर ये इंटरसेक्शन से भी बिलोंग करेगा। अब ये इंटरसेक्शन से बिलोंग कर रहा है तो मैं सिंपली यहाँ पर इसकी वैल्यू को भर दूंगा, which implies A B inverse belongs to H, और यही तो मैंने प्रूफ करना था, मतलब ए बी इनवर्स एच से बिलोंग कर रहा है और मैंने ए बी कहाँ से लिया हुआ था, वो मैंने एच से ही लिया हुआ था। तो अभी मैंने फर्स्ट थ्योरम के अकॉर्डिंग मैंने इसको प्रूफ कर दिया है, which implies H is the subgroup of G, और एच क्या था, आर्बिट्ररी कलेक्शन ऑफ subgroups की वो इंटरसेक्शन थी, ठीक है। तो मैंने अभी इसको प्रूफ कर दिया है। अभी आपको ये देखने में प्रूफ जो है थोड़ा डिफिकल्ट सा लग रहा होगा, लेकिन आप जब इसको एक दो बार करोगे तो आपको ये बहुत ही ज़्यादा ईजी सा लगेगा। अब मैंने आप लोगों को इंटरसेक्शन के बारे में तो बता दिया, अब यूनियन करोगे अगर आप किन्हीं दो subgroups का तो वो subgroup बनेगा या नहीं बनेगा। तो यहाँ पर अभी ये जो थर्ड पार्ट है ये उसी को ही बता रहा है। The union of two subgroups of a group is a subgroup if and only if one is contained in other. देखो अब यहाँ पर कंडीशन आ गई है। इंटरसेक्शन के टाइम क्या था कि आप किन्हीं भी दो subgroup की अगर आप इंटरसेक्शन करोगे ना तो वो हमेशा subgroup बनेगा ही बनेगा। बट अब यूनियन में क्या है कि यहाँ पर एक कंडीशन आ गई है कि जो subgroups होंगे उनमें से किसी एक को तो दूसरे में कंटेन होना पड़ेगा, ठीक है ना, if and only if one is contained in other. तो अभी मैं इसका भी प्रूफ करूंगा। अब जैसे कि यहाँ पर इफ एंड ओनली इफ आ गया तो अभी मैं इसको नेसेसरी एंड सुफिशिएंट पार्ट्स में करूंगा। तो अभी हम इसके प्रूफ को करते हैं। तो प्रूफ में सबसे पहले मेरे पास आ जाएगा नेसेसरी पार्ट। अब नेसेसरी पार्ट में मैंने क्या लिखना है सबसे पहले, तो सबसे पहले मेरे पास दिया हुआ क्या है, the union of two subgroups of a group is a subgroup if and only if one is contained in other. मतलब ये मेरे पास कम से कम दो subgroup तो दिए हुए हैं, तो यहाँ पर मैं एज्यूम कर दूंगा let H1 and H2 are the subgroups of G such that H1 union H2 is again a subgroup of G। मतलब जो H1 union H2 है वो फिर से मेरे पास subgroup बन जाएगा G का, मैंने ऐसा इसको एज्यूम करना है। अब देखो मैंने बता दिया कि जो यूनियन है वो subgroup है G का, तो अभी मैंने प्रूफ क्या करना है कि इनमें से कोई एक जो होगा वो दूसरे में कंटेन होगा, ठीक है। H1 is contain in H2 या तो फिर H2 जो होगा वो H1 में कंटेन होगा। अभी मैंने इसको ऐसा प्रूफ करना है, नेसेसरी पार्ट में ऐसे ही करते हैं ना। तो यहाँ पर अभी मैंने प्रूफ करना है either H1 is contain in H2 और H2 is contain in H1।
अब मैं यहाँ पर एज्यूम कर रहा हूँ, if possible suppose that H one is not contained in H two and H two is not contained in H one. मैंने यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है यहाँ पर, इसका मतलब H two is not contained in H one, मतलब ना ही तो जो एच वन है वो एच टू में जा रहा है और जो ना ही जो एच टू है वो एच वन में जा रहा है, ठीक है। तो यानी कि इन दोनों में कोई भी जो एलिमेंट है वो कॉमन नहीं होगा। मतलब अगर मैं यहाँ एच वन से कोई एक एलिमेंट चूज़ करता हूँ तो वो एच टू में नहीं जाएगा, और अगर मैं एच टू से कोई एलिमेंट को चूज़ करता हूँ तो वो एच वन में नहीं जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसका मतलब यही है। तो मैंने अभी यहाँ पर ऐसे ही लिखा हुआ है, since H one is not contained in H two so there exist A belonging to G such that A belongs to H one but A does not belong to H two. मतलब ए जो एच वन से तो बिलोंग कर रहा है बट वो एच टू से बिलोंग नहीं कर रहा है, क्योंकि जो एच वन है वो कंटेन्ड नहीं है एच टू में। सिमिलरली यहाँ पर again H two is not contained in H one, so there exist B belonging to G such that B belongs to H two but B does not belong to H one. B जो वो एच टू से बिलोंग करेगा बट वो एच वन से बिलोंग नहीं करेगा। Now H one is the subset of H one union H two, ठीक है। जो एच वन है वो H one union H two का सबसेट है, क्योंकि H one union H two होता क्या है, या एच वन और एच टू के सभी एलिमेंट्स को मिलाकर जो मेरे पास जो सबसेट बनेगा उसी को मैं H one union H two बोलूंगा ना। तो यहाँ पर मतलब एच वन जो होगा वो इसका सबसेट तो होगा ही होगा, तो एच वन जो वो इसका सबसेट है which implies A belongs to H one union H two, क्योंकि जो ए था वो बिलोंग कर रहा था एच वन को, तो वो जो ए होगा वो इसको भी बिलोंग करेगा, तो A belongs to H one union H two. Similarly जो बी है वो एच टू को बिलोंग कर रहा है, जो मैंने अभी आपको बताया B belongs to H two. अब बी जो वो एच टू को बिलोंग कर रहा है and H two is the subset of H one union H two. जैसे मैंने यहाँ पर एच वन बताया वैसे ही एच टू भी जो है वो सबसेट है H one union H two का, which implies B belongs to H one union H two. मतलब अभी ए भी बिलोंग कर रहा है और बी भी बिलोंग कर रहा है इस यूनियन को, A and B belongs to H one union H two. अब जैसा कि मैंने एज्यूम किया होता स्टार्टिंग से ही कि जो H one union H two है वो subgroup है जी का, ठीक है, ये subgroup है जी का मतलब ये ग्रुप है, तो इसका मतलब ए बी इनवर्स यहाँ पर इससे बिलोंग करेगा, तो A B inverse belongs to H one union H two हो जाएगा, since H one union H two is the subgroup of G. तो इसका मतलब क्या है, अभी यहाँ पर जो ए बी इनवर्स है वो या तो एच वन में है या तो एच टू में है, तभी वो इस यूनियन में जाएगा ना। तो इसका मतलब है either A B inverse belongs to H one और A B inverse belongs to H two. अब यहाँ पर मेरे पास दो केस बन गए हैं, तो अभी मैं इन दोनों केस को डिस्कस करूंगा बारी बारी से। फर्स्ट केस में मैंने लिया हुआ है when A B inverse belongs to H one, A B inverse जो है वो एच वन में बिलोंग कर रहा है, तब मेरे पास क्या आ जाएगा, since A belongs to H one जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, और जो एच वन है वो तो subgroup है, तो इसका मतलब जो ए इनवर्स होगा वो भी बिलोंग करेगा एच वन को ही, क्योंकि एच जो है वो ग्रुप है और वहाँ पर इनवर्स जो वो एग्जिस्ट करता है। अब यहाँ पर जो ए इनवर्स है वो बिलोंग कर रहा है एच वन को ही, तो यहाँ पर अगर मैं ए इनवर्स ऑपरेट करूँगा तो मेरे पास ये सारा का सारा जो होगा वो बिलोंग करेगा एच वन को ही। तो मैंने यहाँ पर ए इनवर्स ऑपरेट किया हुआ है, यहाँ पर मैंने ए इनवर्स को ऑपरेट किया हुआ है और मैंने यहाँ पर एसोसिएटिविटी का यूज़ किया हुआ है, तो यहाँ पर आ जाएगा A inverse A बी इनवर्स और भी यहाँ पर जो ए इनवर्स ए है ये तो ई के इक्वल हो जाता है, तो यहाँ पर आ जाएगा E B inverse belongs to H one. और ई के साथ मैं अगर किसी एलिमेंट को ऑपरेट करता हूँ तो मेरे पास वापस फिर से वही एलिमेंट आता है, तो यहाँ पर आ जाएगा B inverse belongs to H one. अब जो एच वन है वो तो subgroup है, तो अगर ये subgroup है तो इसका इनवर्स का भी इनवर्स एग्जिस्ट करेगा वहाँ पे, तो यहाँ पर आ जाएगा बी इनवर्स का inverse belongs to H one, तो यहाँ पर B belongs to H one आ जाएगा मेरे पास, विच इज़ नॉट ट्रू, क्योंकि जो ए था वो बिलोंग कर रहा था एच वन को, बी जो था वो एच टू को बिलोंग कर रहा था, वो एच वन को बिलोंग नहीं कर रहा था। तो यहाँ पर तो ये आ, मतलब ट्रू नहीं हो रहा है, which implies this case is not possible, मतलब ये वाला जो केस है ये तो पॉसिबल ही नहीं हो सकता। अब मैं दूसरे केस को डिस्कस करता हूँ। सेकंड केस है when A B inverse belongs to H two. पहले मैंने एच वन में जब बिलोंग करा था उसके लिए मैंने आपको बता दिया। अभी अगर एच टू में बिलोंग करेगा तो क्या आ जाएगा मेरे पास, since B belongs to H two which implies A B inverse B belongs to H two. देखो जो बी है वो एच टू को बिलोंग कर रहा है, अगर मैं बी को यहाँ पे ऑपरेट करूंगा तो ये पहले से एच टू में जा रहा था और बी भी एच टू में जाएगा, तो मैं यहाँ पर ऑपरेट करूंगा तो इस सारा का सारा एच टू में जाएगा, तो ये सारा का सारा एच टू में चला जाएगा। और ये जो बी इनवर्स बी है वो ई के इक्वल हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा A E belongs to H two which implies A belongs to H two, क्योंकि आइडेंटिटी एलिमेंट के साथ मैं अगर किसी एलिमेंट को ऑपरेट करूंगा तो वापस फिर से मेरे पास वही एलिमेंट आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा A belongs to H two which is again not true, क्योंकि जो ए था वो एच वन को बिलोंग कर रहा था, एच टू में सिर्फ बी बिलोंग कर रहा था, ए नहीं कर रहा था, तो यहाँ पर ये फिर से नॉट ट्रू आ जाएगा ना, तो यहाँ पर ये वाला केस भी पॉसिबल नहीं होगा, this case is also not possible. तो इसका मतलब कि हमारी जो सपोजिशन हमने ली हुई थी कि जो एच वन है वो कंटेंड नहीं है एच टू में और ना ही एच टू जो वो कंटेंड एच वन में, तो मतलब हमारी सपोजिशन ही रॉन्ग थी, which implies our supposition is wrong, which implies either H one is contained in H two और H two is contained in H one. ठीक है, अभी मैंने इसको प्रूफ कर दिया कंट्राडिक्शन से, तो ये तो था नेसेसरी पार्ट। अब सुफिशिएंट पार्ट भी मैं इसका प्रूफ करूंगा। अब सुफिशिएंट पार्ट में मैं क्या करूंगा प्रूफ कि मेरे पास जो एच वन और जो एच टू है वो एक दूसरे में कंटेन है, और मैंने बताना है कि जो H one union H two है वो subgroup है जी का। ठीक है, अब मैं सुफिशिएंट पार्ट में यही बताऊंगा। तो सुफिशिएंट पार्ट में मेरे पास आ जाएगा suppose that either H one is contained in H two और H two is contained in H one, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। तो यहाँ पर आ जाएगा which implies H one union H two is equal to H two और H one union H two is equal to H one. अब देखो जो H one union H two है that is equal to H two, ये कैसे बन जाएगा, क्योंकि जो एच वन है वो कंटेन्ड कर रहा है एच टू में, एच वन जो कंटेन्ड है एच टू में, तो यहाँ पर अगर एच वन ही एच टू में कंटेन्ड होगा, जब मैं H one union H two करूँगा तो वो तो एच टू ही बन जाएगा। और सिमिलरली जब मैं H one union H two कर रहा हूँ is equal to H one कर रहा हूँ, तो इसका मतलब है कि जो एच टू है वो कंटेन्ड है एच वन में। अब एच टू ही एच वन में कंटेन्ड है, तो मैं जब H one union H two करूँगा तो वो तो एच वन ही बन जाएगा मेरे पास। तो यहाँ पर ये एच टू के इक्वल आएगा या तो फिर मेरे पास एच वन के इक्वल आएगा। अब एच टू और जो एच वन है वो तो पहले से ही मेरे पास subgroup है, तो इसका मतलब क्या है कि जो यूनियन है वो भी subgroup बन जाएगा। ठीक है ना, H one union H two is is a subgroup of G since both H one and H two are the subgroup of G. ये मैंने स्टार्टिंग से ही आपको एज्यूम किया हुआ था जब मैंने आपको वहाँ पे बताया हुआ था। तो यहाँ पर जो H one union H two है वो भी subgroup बन गया है जी का। तो बस यही था इसका सिंपल सा प्रूफ। आई होप आपको इसका प्रूफ समझ में आया होगा। और इसकी जो स्टेटमेंट्स हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, ये आपको दो नंबर में, एक नंबर में या तीन नंबर में या पाँच नंबर में एग्जाम में पूछी जा सकती हैं।
अगर ये पाँच नंबर में आता है तो साथ में आपको इसका प्रूफ भी पूछा जा सकता है। तो इसलिए ये जो थ्योरम्स मैंने अभी आपको करवाई, ये इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको ये थ्योरम्स जो वो समझ में आई होंगी। अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा हो तो लेक्चर को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और नेक्स्ट लेक्चर में मैं और भी थ्योरम्स को लेकर आने वाला हूँ और साथ में मैं आपको अभी प्रोडक्ट ऑफ सब ग्रुप्स भी नेक्स्ट लेक्चर में करवाऊंगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Once again thanks for watching this video.